भोजपुरी सुपरस्टार खेसारी लाल यादव कैसे करते हैं इतना अच्छा डांस? और क्यों एक्शन फ़िल्मों में पवन सिंह सास कोई भी सानी नहीं है भोजपुरी सिनेमा में? और कहाँ से दिनेश लाल यादव निरहुआ इतनी इंस्टेंट एक्टिंग करते हैं? भाई, इनका कोई तो राज होगा, इन्हें कोई तो पसंद होगा। तो चलिए भाई, आपको आज हम बताते हैं कि ये तीनों किससे प्रभावित हैं, या यूँ कह लें कि ये तीनों किससे इंस्पायर हैं। भोजपुरी सुपरस्टार खेसारी लाल यादव ने कई स्टेज शो और कई इंटरव्यू में ये कहा है कि आज उनके डांसिंग में जो निखार है, लोगों को उनकी डांसिंग जो पसंद आती है, जो इतने अच्छे मूव वो ले पाते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ गोविंदा के वजह से है। क्योंकि गोविंदा की फ़िल्में देखकर, गोविंदा के डांसिंग स्किल देखकर, गोविंदा के मूव्स देखकर ही उन्होंने ये सारी स्किल सीखी है। गोविंदा के इस मूव की तारीफ़ तो उन्होंने द कपिल शर्मा शो में भी आके की थी कि गोविंदा के वजह से ही आज वो एक्टिंग कर पाते हैं, डांस कर पाते हैं। अब बात करते हैं भाई none other than action king Pawan Singh की। भाई पवन सिंह की अगर बात की जाए तो उनके एक्शन के क्या कहने, भोजपुरी इंडस्ट्री में सभी मानते हैं कि पवन सिंह से बेटर एक्शन कोई नहीं कर सकता। वैसे भी पवन सिंह का ऑरा ही ऐसा है कि उन पर एक्शन सूट होता है। वैसे आपने देखा होगा कि पवन सिंह की ज़्यादातर फिल्में सनी देओल की फिल्मों के नाम से इंस्पायर रहती हैं, जैसे घातक जो उनकी आ रही है, माँ तुझे सलाम, गदर, ऐसी कई फिल्में हैं जो कि सनी देओल की फिल्मों के नाम पर ही भोजपुरी में फिल्में बनी हैं और तकरीबन उनकी स्टोरी भी काफ़ी कुछ सेम ही आपको देखने को मिलेगी। जिस तरह से पवन सिंह एक्शन करते हैं वो आपको सनी देओल की याद दिला देंगे। और इसका जिक्र एक बार पवन सिंह ने अपने एक इंटरव्यू में किया था कि सनी देओल का एक्शन उन्हें काफ़ी इंस्पायर करता है। वो सनी देओल का एक्शन देखते हैं तो उन्हें लगता है कि पर्दे पर हूबहू वो ऐसा करें, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है। हाँ, पवन सिंह ने ये ज़रूर कहा कि उसके करीब पहुंचने की कोशिश करता हूं कि मैं सनी देओल जैसा कुछ कर सकूं और मुझे सनी देओल काफ़ी पसंद है। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि सनी देओल से काफ़ी इंस्पायर हैं पवन सिंह। अब बढ़ते हैं भाई निरहुआ की तरफ। निरहुआ एक्शन में भी आला है, कॉमेडी में भी आला है, डांसिंग भी वो अच्छी कर लेते हैं, ओवरऑल पैकेज है। तो भाई आप ये सोचते होंगे कि निरहुआ को कौन इंस्पायर करता है, तो भाई कोई और नहीं, अमिताभ बच्चन। सदी के महानायक अमिताभ बच्चन से दिनेश लाल यादव निरहुआ काफ़ी इंस्पायर है, क्योंकि उनके साथ उन्होंने एक फिल्म भी की है और उनके साथ उन्होंने टाइम भी बिताया है सेट पर। तो उनका कहना है जिस तरह के अनुशासन में अमित जी रहते हैं और जिस तरह वो काम करते हैं, उसे देखकर ये लगता है कि आप किसी एक महान इंसान के साथ काम करते हैं, महान आर्टिस्ट के साथ काम कर रहे हैं, उनके साथ आपको रहकर समय का अनुशासन सीखना आ जाएगा और एक्टिंग की जो निखार है आप उन्हें देखकर ही सीख सकते हैं। तो यानी आप ये कह सकते हैं निरहुआ की जो एक्टिंग स्किल है उसमें जो इतना निखार, इतनी सादगी आप देखते हैं, वो किसी और की देन नहीं, अमिताभ बच्चन की देन है। भाई यकीन है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, जहां पर आप ये जान सके कि khesari, pawan और nirhuaa इन तीनों किससे इंस्पायर हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में। तो भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।